स्वागत है बच्चों आपके अपने YouTube channel Rama Sir में। जैसा कि हमने आपको विद्युत धारा के बारे में पढ़ा रहा था, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को विद्युत विद्युत विभव और विभवांतर से संबंधित कुछ न्यूमेरिकल्स हल करवाएंगे। चलिए देखते हैं पहला न्यूमेरिकल क्या है। आपका पहला न्यूमेरिकल है, एक कूलाम आवेश की रचना करने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी। तो यहाँ पे देखिए दिया है आवेश, आवेश दिया है आपका, आवेश, आवेश क्यू बराबर होता है, आवेश क्यू बराबर दिया है एक कूलाम। कितना दिया है? एक कूलाम। आपसे पूछ रहा है इलेक्ट्रॉनों की संख्या पूछ रहा है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या बराबर होता है, आपसे पूछ रहा है इलेक्ट्रॉनों की संख्या, इलेक्ट्रॉनों की संख्या बराबर होता है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या एन आपसे पूछ रहा है। और दिया है एक इलेक्ट्रॉन का आवेश, एक इलेक्ट्रॉन का आवेश होता है, एक इलेक्ट्रॉन का आवेश होता है एक दशमलव छः गुणे दस घाते ऋण उन्नीस कूलाम। यह, यह चीज़ अगर आपको न्यूमेरिकल में नहीं दिया है तो आप इसको याद रखेंगे, लेकिन आपको एग्जाम में दिया रहता है इसकी वैल्यू। आपसे एन पूछ रहा है तो आवेश क्यू बराबर होता है एन इंटू ई, तो हमसे हम यहाँ पे हमसे एन पूछ रहा है तो एन बराबर हो जाएगा क्यू अपान ई। तो चलिए यहाँ से हम वैल्यू रखते हैं। आवेश एक कूलाम है, एक बटे और इलेक्ट्रॉन का मान है, एक इलेक्ट्रॉन का मान है एक दशमलव छः गुणे दस घाते ऋण उन्नीस कूलाम। अब यहाँ पर हम इसको सॉल्व करते हैं। देखिए एक दशमलव छः है, यहाँ इससे हम अगर भाग करेंगे तो क्या हो जाएगा, दस बटे सोलह गुणे दस घाते ऋण। यहाँ देखते हैं अब हमें दस में पहले सोलह से क्या करेंगे, भाग करेंगे। जब यहाँ पे भाग करेंगे तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, दशमलव लगाएंगे, तो एक जीरो यहाँ पे हंड्रेड हो जाएगा। अब सोलह से भाग देंगे, सोलह छक्का छियानवे, चार बचेगा, फिर सोलह दूना बत्तीस, फिर, फिर हमारा आठ होगा, अस्सी हो जाएगा, सोलह पच्चे अस्सी हो जाएगा। अब देखिए दस घाते ऋण उन्नीस है, इसको जब हम ऊपर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, हमारा हो जाएगा दस घाते उन्नीस। अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे, एक, एक अंक हम यहाँ पे ले जाएंगे दशमलव को, तो हो जाएगा छः दशमलव दो पाँच गुणे दस घाते अट्ठारह इलेक्ट्रॉन। हमसे इलेक्ट्रॉन पूछ रहा है कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, छः दशमलव दो पाँच गुणे दस घाते अट्ठारह इलेक्ट्रॉन। क्वेश्चन देखते हैं।
एक चालक पर सामान्य अवस्था में पाँच इलेक्ट्रॉन अधिक हैं। इस चालक पर आवेश की मात्रा एवं प्रकृति बताइए। आपसे इस क्वेश्चन में आवेश पूछ रहा है और इस आवेश की प्रकृति क्या है। आपसे दो चीज़ इस क्वेश्चन में पूछे जा रहे हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम देखेंगे हमारे इस सवाल में क्या दिया है। देखते हैं, दिया है अवस्था में पाँच इलेक्ट्रॉनों की संख्या दिया है। क्या दिया है? इलेक्ट्रॉनों की संख्या, इलेक्ट्रॉनों की संख्या एन बराबर दिया है पाँच इलेक्ट्रॉन। और इलेक्ट्रॉन का आवेश होता है, एक इलेक्ट्रॉन का आवेश कितना होता है उसको देख लेते हैं। एक इलेक्ट्रॉन का आवेश ई बराबर होता है एक दशमलव छः गुणे दस घाते ऋण उन्नीस कूलाम। आपसे क्यों पूछ रहा है, आपसे क्या क्या पूछ रहा है? आवेश पूछ रहा है, आवेश क्यू का मान पूछ रहा है और उसकी प्रकृति पूछ रहा है। तो आवेश क्यू बराबर होता है एन इंटू ई, आवेश क्यू बराबर होता है एन इंटू ई। तो चलिए एन बराबर कितना दिया है, पाँच दिया है, और ई की वैल्यू क्या है, यहाँ पे है एक दशमलव छः गुणे दस घाते ऋण उन्नीस कूलाम। तो इसको सॉल्व करते हैं। देखिए सोलह पच्चे अस्सी हो जाता है, एक अंक पे दशमलव लगा देते हैं तो आठ दशमलव जीरो दस घाते ऋण उन्नीस कूलाम हो जाता है। तो हमें क्या हो गया, आवेश हमारा मालूम हो गया, आठ गुणे दस घाते ऋण उन्नीस कूलाम। प्रकृति पूछ रहा है, यहाँ सबसे पहले हमें क्या, कितने इलेक्ट्रॉन थे, पाँच इलेक्ट्रॉन थे, लेकिन यहाँ पे हमने देखे इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या हो रही है चालक पे, चूँकि चालक पे इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ रही है, चूँकि चालक पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या अधिक संख्या में अधिकता हो रही है, अतः प्रकृति इसका कैसा होगा, ये ऋणात्मक होगा। अतः प्रकृति कैसी होगी, ऋणात्मक होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए कह रहा है कि किसी तार में दो दशमलव पाँच एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, तार में से होकर 20 मिनट में कितना आवेश प्रवाहित होगा, आवेश प्रवाहित होगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं इसमें क्या क्या दिया है, उसको लिख लेते हैं।
दिया है विद्युत धारा दो दशमलव पाँच एम्पियर। क्या दिया है? विद्युत धारा आई की आई बराबर दिया है आपका दो दशमलव पाँच एम्पियर। समय दिया है आपका, समय टी बराबर दिया है बीस मिनट, बीस मिनट। इसको हम चेंज कर लेंगे सेकंड में, बीस है, बीस में अगर हम साठ सेकंड से गुणा कर देते हैं तो हमारा ये सेकंड में बदल जाएगा। इसका गुणा करेंगे तो छः बारह, बारह सौ सेकंड हो जाएगा। आपसे आवेश क्यू का वैल्यू पूछ रहा है, आवेश क्यू आपको ज्ञात करना है। तो विद्युत धारा आई बराबर होता है आवेश बटे समय, आई बराबर होता है आवेश बटे समय। तो यहाँ से चलते हैं, अब हम हम हमसे क्यू के मान पूछ रहा है तो क्यू बराबर हो जाएगा आई गुणे टी। तो चलिए यहाँ से अब हम आई और टी का वैल्यू रखते हैं। तो आवेश क्यू बराबर हो जाएगा दो दशमलव पाँच गुणे बारह सौ सेकेंड, आ जाएगा लगभग तीन हज़ार कूलाम, तीन हज़ार कूलाम आ जाएगा आवेश। ये आपसे पूछ रहा है। तो चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ तो बच्चों अगला क्वेश्चन आपका, किसी चालक में जीरो दशमलव पाँच एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है जबकि उसके सिरों के बीच विभवांतर दो वोल्ट है, चालक का प्रतिरोध याद कीजिए। आपसे चालक का प्रतिरोध पूछ रहा है, क्या क्या दिया है सबसे पहले इसको देखते हैं। क्वेश्चन में हमारे क्या दिया है, धारा दिया है, विद्युत धारा का मान दिया है, विद्युत धारा आई का मान दिया है आपका जीरो दशमलव पाँच एम्पियर, और उसके सिरों का विभवांतर, विभवांतर V बराबर दिया है आपका, विभवांतर V बराबर दिया है आपका दो वोल्ट। आपसे प्रतिरोध पूछ रहा है, चालक का प्रतिरोध, चालक का प्रतिरोध आर का मान आपसे पूछ रहा है। तो चालक का प्रतिरोध बराबर होता है, चालक का प्रतिरोध आर बराबर होता है वी बटे विभवांतर बटे समय, विभवांतर बटे चालक का प्रतिरोध आर बराबर होता है विभवांतर बटे धारा आई। तो चलिए यहाँ से हम वैल्यू रखते हैं। वी का मान कितना है आपका? दो वोल्ट और धारा का मान है जीरो दशमलव पाँच एम्पियर। अब इसको सॉल्व करते हैं, यहाँ पे हमारा हो जाएगा बीस बटे पाँच। कहाँ से आया? यहाँ में हमने दस से मल्टीप्लाई कर दिया है ऊपर नीचे, तो यहाँ ऊपर हो गया बीस, नीचे पाँच, तो भाग देंगे तो आ जाएगा हमारा चार ओम। कितना आ जाएगा? चार ओम। तो प्रतिरोध हमारा कितना। जो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, जिससे आपके दोस्त और मित्रों तक भी ये वीडियो पहुंच सके। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।